Hello everyone, welcome back to my channel MPA तो आपके साथ में वीडियो शेयर कर रही हूं और आज का चुछ वीडियो है वो एक DIY वीडियो है जो मेंने वेस्ट मटेरी लिए उस करके बनावा है तो चलिए वीडियो आज का स्टार्ट करते हैं और आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल पर फर्स्टाम विजिट किया है तो मैं आपको बता दूँ कि मैं अपने चैनल पर DIY, Makeover, Paintings और Crafts related वीडियो से अफ्लोड करती हूं तो चलिए बात करते हैं आज की वीडियो की आज का जो वीडियो है वो जिसा कि मैं आपको बता दिया एक DIY वीडियो है और वेस्ट मटेरियल से बनाया है बहुत ही इंट्रस्टिंग सा वीडियो है बहुत प्यारा सा DIY वीडियो है आपको जर्बत पसंद आएगा तो वीडियो को इंतर देखना है और अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्स् का निए हैं तर अब हम हम रखेंगे थोड़ी देर पानी में आपकर चीजिए सोख न है क्योंकि जब इसमें बड़ बड़ आ कि इसमें होल हो जाएगा क्योंकि हम इसे करने वाले हैं दोनों साइड हो ताकि हम इसे हैं कर सकें तो इसे होल करने के बाद हम वाइट एक्रेलिक कलर से से पेंट करेंगे और यहां पर मेंने एक उलड को पेंट किया है क्योंकि मैं इस पींट nego कलर करने वाली हूं तो यलोकालर का टेक्श्चर प्यो यल्लो आए इस लिए मसे पहले ऑग वाइट कीया था सियरलो कलर से पेंट करने के तो मैं इस तरह का डिजाइन बनाऊंगी जब भी आप इसी प्लांटर में कलर करते हैं या प्लांटर पर कोई डिजाइन बनाते हैं तो में एक्शोर आप वोटर का यूज ना करें, अनली कलर्स ही यूज करें जिससे कि आपका पेंट हे वो निकलेगा नहीं और हो सके ता यहां पर मैने अगला कुलर लिया है और इस फर मैं तर्किश ब्लु कलर कर रहे हूं अप जब भी प्लांटर की उपर करते हैं तो आप अक्रिलिक लही कीजिए वाटर कलर या पोस्टर कलर का यूज दो क्यों जो निकल जाते हैं यह थे हम प्लांटर में वाटरिंग करेंगे तो उनके निकलने के चांस रहते हैं तो आप एकलिक कलर कीजिए और जिसा कि मैंने बताया आप लास्ट में वर्निश कीजिए डिजाइन कम्प्लिट होने के बाद में आपर परमानित मार्कर से आउटलाइन बना रही हूँ इसी तरह पीसरा जो कुलड़े उस पर मैंने ग्रीन कलर किया है और इस पर भी मैं रेंडम ली लीव्स वगेरा बनाऊंगी तो हमारे तीनों जो कुलड़े वो रैडी हो गए हैं और इस तरह से दिख रहे हैं मैंने तीनों कुलड़ पर वर्णिश कर दिया है ताकि जो इनका पेंट है वो निकले ना अब मैंने कुलड़ में जो हॉल किये थे उसमें यह थ्रेड लगाऊंगी और इस थ्रेड की हेल्प से उन्हें हैंग करूंगी तो जो यह थ्रेड है वो मैंने थ्री टैम्स लिया है ट्रिपल लिया है ताकि थोड़ा थोड़ा यह मोटा भी हो जाए और जब हम इसे हैंग करें या इसके अंदर कुछ रखें तो वह तूटे ना तो इस तरह से थ्रेट को हम होल में से बहार की साइड से अंदर की साइड में निकालेंगे और अंदर की साइड में नोड लगाएंगे ताकि जो हमारा होल है उसमें से थ्रेट निकले ना तो इस तरह से हमने सारे कुलडों में थ्रेट लगा देना है और अच्छे से नोड झाल झाल किérique तो हमारे कुलर्ण रेडि है तो इस तरह से सेपरेट भी है कर सकते हैं और खाली भी रख सकते हैं और यह कलरफुल थो प्लैन वोलड पर यह काफी अच्छा लगेग़ कि यह सेपरेट ना रखकर अगर हम इसे अटेश करें तो इसके लिए मेंने। यहां सब्लांब बने मंसे रिखत करा नहीं साथ हो ऊप यहां सब्सक्रीक्षरीव. है कि आप चाहे तो इन्हें इस तरह से ंटी भी रख सकते हैं या फिर इसमें आप आर्टी कीज़ लगा सकते में हाप और ऊरिजिनल ट्लान्ट लगऊंगे कि मुझे इंडूर प्लांटब्स का बहुत सोग है तो मैं यहाप और ऊरिजिनल ट्लांट्स यूज आप चाहें तो आर्टिफिशल प्लांट्स यूज़ कर सकते हैं यह जो ces ँरिगा तो आज का अब कश्ता होता है अपको कई कई पैसा लगा अगर इना आए वा आपको अच्छा लगा हो झाल झाल